जिट्वंटीं एंटी कर्थून वॉक्इंग गुरूप की बैषक जारी लिला होटल में बैठक चल रही है केंध्री राज्ट्रे मंतरी जितेंद्रि सिंह ने बैठक की शुरुवात की घ्यारा बजे प्रस कॉंस करेंगे केंद्री राज्यमंत्री जितेंद्र सिंग आपको बता दें कि 4 दिन तक चलने वाली बैठक के बारे में जानकारी केंद्री राज्यमंत्री के और से पीज आएगी बैठक के बार जिनर होगा और जिनर में मुख्यमंत्री मनुहलाल भी हिस्सा लेंगे तो ये बड़ी खबर इस समय आपको बता रही है। इस समय जी 20 की बैठक N.C. करप्शन वोर्किंग गृप की बैठक इस समय गुरूगराम की लीला होटल में चल रही है। और इस समय आपको बता दें की ये बैठक इस बैठक में केंट्रियर राज्यमंत्री जीतेंद्र दिन का जो सत्र है एंटी करप्षिन को लेकर और ऐसे में अभी जो बैठक चल रही है इसमें क्या कुछ रहने वाला है चार दिन तक जो चलेगा ये सेशन उसमें क्या कुछ रहेगा पूरी जानकारे दें देखिया वंतिका बिल्कुल आज से जी ट्वंटी का जो पहला सत्र है गुरुग्राम में वो आज शुरू हो गया है सुबा साड़े नो बजे जो कि केंद्रिय राज्य मंत्री जितंद्र सिंग ने इसका शुबारम किया है मैं इस समय लीला होटल में मौजूद हूँ जहां पहले आपको एंट्री गेट से दिखा दू कि यहां पर जी ट्वंटी दोहजार तेईस इंडिया जो की वसुदेव कुटुम्बकम से शुरुआत जो है यहां पर विदेशी महमानों की की गई है अतिती देवो भवा जो की हर्याना की परंपरा है तो सबसे पहले जितने भ जो आसपास का जो एरिया है वो पूरी तरह से भव्य तरीके से यहां पर सजाया गया है आज जो पहला सत्र है वो फिलाल शुरू हो चुका है और इसी तरीके से शाम तक जो है यह इसी तरह से सत्र चलेंगे और उसके बाद रात्री भोज में हर्याना के मुख्यमंतरी अपने पूरे मंत्री मंदल के साथ विदेशी महमानों के साथ डिनर करेंगे और साथ में उनका स्वागत करेंगे आप पूरी ये तश्वीरे देख रहे हैं कि किसी किस तरह से G20 को लेकर क्योंकि इस बार जो G20 की मैजवानी है जो भारत कर रहा है और ऐसे में अलग-अलग भ तैयारी जो है यहां पर पूरा जो विश्व है वो कर रहा है अलग-अलग विचार विमर्ष जो है साजा किये जाएंगे जो कि यहां पर 20 देशों के जो परतिनीदी आये हुए है इसके अलावा अमंत्रित जो देश जी बिलकुल गुलशन दिखिए इस समय क्योंकि एंटि सेशन चलने वाला है किस तरह से चलेगा ग्यारा बजे प्रेस कॉंफरेंस होगी लेकिन क्या उसके बाद भी सेशन जादी रहेगा अब पूरी डीटेल एक बाट दें कि किस तरह से पूरा सेशन रहने वाला है देखिए वंतिका अलग-अलग सत्र होने हैं और 11 बजे प्रेस कॉंफरेंस करेंगे केंद्री राज्यमंत्री जितेंदर सिंग जो ये जानकारी देंगे कि जो चार दिन गुरुग्राम में जो बैटको का दोर है क्योंकि तीन दिन तक जो है गुरुगाओं के लीला होटल में लगातार बैटको का दोर होगा अलग-अलग सत्र यहां पर किये जाएंगे और स्पेशल जो सारे सत्र है वो एंटी क्रॉप्शन वर्किंग ब्रस्टाचार मुक्त कैसे किया जाए पूरे विश्व को इस पर यहां पर चर्चा होगी आपस में विचार विमर साजा किये जाएंगे और जो लास्ट चोते दिन यानि की चार मार्च की बात करें तो अलग-अलग जगा जो है गुरुगराम में विदेशी महमानों को घुमाया जाएगा जो गुरुगराम में अच्छी-च्छी जगा है और वो भी जो है चिनित कर ली गई है परचाशन की तरफ से की विदेशी महमानों को कहां-कहां पर ले जाया जाएगा मैं आप दर्शकों को भी बताना चाहूँगा कि जो विदेशी महमान यहां पर अलग-अलग जगे जाएंगे कि वो कहां कहां पर जाएंगे एक प्रताब़ Après फारम जाएंगे तो यह तमाम जगें पर पर स्पर्षाष्ण की तरब से पूरी वयवस्ता हैं यहां पर कर ली गई है और सबसे बड़ी जो मिलेट फूड जो है ये वर्ष मनाया जा रहा है तो ऐसे में सभी विदेशी महमानों को मोटा अनाज का डिनर यहाँ पर कराया जाएगा जिसमें मुक्य मंत्री मनहोर लाल और मुक्य मंत्री के साथ तमाम मंत्री मंडल मौजूद रहेगा सभी जो है वहाँ पर मिलेट फूड का जो है आनंद लेंगे और सबसे बड़ी बात ये भी है कि जिस तरह विदेशी मेमान यहाँ पर आये हुए हैं तो सभी जो चर्चा जो कर रहे हैं वो ब्रस्टा चार मुक्त विश्व कैसे हो सके आलग-अलग देशो में कैसे एंटी कर्ब्शन वरकिंग को लेकर काम किया जाता है और वो अपना विचार विवर्शा करेंगे इसी तरह से भारत में जो ब्रस्टा चार मुक्त को लेकर लगातार भाटपा जो है अपना काम कर रही है और इस पर भी वो अपना विचार विमर्श उन विदेशी मेहमारों से करेंगे बिल्कुल किस तरह से ब्रेश्चाचार को खत्म करना है और इसी को लेकर आज G20 के सभी देशों है वो बैट कर चर्चा कर रहे हैं विचार विमर्श कर रहे हैं गुरुग्राम में चार दिन का ये सेशन रहने वाला है बहुत शुक्रिया गुल्शन तमाम जानकारी देने के लिए और इस दोरान देके में जबानी गुरुग्राम में हो रही है गुरुग्राम की और से की जा रही है तो ऐसे में हर्याना की जो संस्कती है उसकी चलिक भी यहाँ पर देखने को मिल रही है